हेलो डियर लर्नर्स, आज एक छोटा सा सेशन मैं आपके लिए लगाने जा रहा हूं जहां पर UIIC का जो AO का वैकेंसी है उसमें अभी फॉर्म जो है उसकी फिलिंग चल रही है। अगर आपको कहीं ना कहीं डाउट है, प्रोसेस के बारे में क्लैरिटी नहीं है, तो एक छोटा सा वीडियो जो है इसी को डेडिकेटेड है। फटाफट से मुद्दे की बात पर आते हैं। देखिए, सबसे पहले ऑब्वियस सी बात है, फॉर्म भरने के लिए आप जो है UIIC की वेबसाइट पर आपको जाना पड़ेगा। जैसे ही आप गूगल पर डालेंगे, रिक्रूटमेंट का ऑप्शन आपको जस्ट नीचे नजर आ जाएगा। इस पर फटाफट से एक बार जो है वो क्लिक करिए। उसके बाद जब आप देखेंगे सबसे पहले नंबर का option he recruitment of administrative officer scale 1 generalist आपको नजर आ रहा है। इस पर आप क्लिक करिए, ये डायरेक्टली आपको लेकर जाएगा जहां पर पहला ऑप्शन आपको डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट का नजर आएगा। अगर आपने पहले एडवर्टाइजमेंट ठीक से देखा नहीं है तो एक बार इसको चेक कर लीजिएगा दोबारा से, क्योंकि इसके बारे में मैं पहले ही एक सेशन लगा चुका हूं। तो सीधा जो है मुद्दे की बात पर आते हैं। अप्लाई ऑनलाइन पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद click here for new registration, अगर आप नया रजिस्टर कर रहे हैं, पहले आप कर चुके हैं तो आप पुराना नंबर जो है अपना आप फिल इन कर सकते हैं। जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पर तो आपको आपकी बेसिक डिटेल्स जो है वो डालने के लिए कहा जाएगा। मैं सैंपल के तौर पर अपनी बेसिक डिटेल्स जो है वो यहाँ पर डाल देता हूँ। ये जेनेरिक प्रोसेस है, जैसे आप कोई भी फॉर्म फिलअप करते हैं उसी तरीके से आपको यहाँ पर भी क्या है करना है। मोबाइल नंबर डालने के लिए बोला जाएगा तो आप मोबाइल नंबर जो है वो इनपुट कर सकते हैं। इसके बाद जो है आप अपना ईमेल आईडी जो भी है XYZA, यहाँ पर डोमेन नेम पर आप जो है क्लिक इन कर सकते हैं। उसके बाद इसको आपको मैनुअली टाइप करना पड़ेगा पूरा, और लास्ट में जो है आप कोड जो है उसको इनपुट कर सकते हैं। ये पूरा करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। फटाफट से इस पर क्लिक करिए। सीधा आपका जो है पहला स्टेप जो है, पहला प्रोसेस जो है वो पूरा हो गया। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपको अपना फोटोग्राफ जो है वो अपलोड करना है। चूज फाइल पर आप जाएंगे। डेस्कटॉप पर मैंने एक फोटो सेव किया हुआ है सैंपल के तौर पर, इसको मैं क्लिक कर देता हूँ। ये फोटो जो है वो अपलोड हो चुका है। इसके अलावा जो है यहाँ पर एक टिक बॉक्स है, इसको क्लिक करना है। सिग्नेचर होपफुली आपने चलिए इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप कंफर्म कर दीजिए। कंफर्म करने के बाद जो है इस नेक्स्ट के ऑप्शन पर जो है आप क्लिक कर दीजिए। चलिए इसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि जो भी डिटेल्स है, जैसे यहाँ पर मैंने पहले ही फिल कर रखा है, कैटेगरी आप फिल इन करिएगा। इसके बाद are you person with benchmark disability जो है इसके ऑप्शन पर आप नो टाइप कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ बेसिक डिटेल्स हैं जो जनरली चाहिए होंगी, इसको पढ़ते जाइएगा। माइनॉरिटी कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं, रिलीजन क्या है, इस पर जो है आप क्लिक कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है या नहीं, ये जेनरिक डिटेल्स है जो कहीं भी आपसे पूछी जाती है। उसके बाद जो है नेशनैलिटी, सिटीजनशिप, आधार कार्ड का नंबर है तो वो आप इनपुट कर सकते हैं। जहां पर भी आपका एग्जामिनेशन सेंटर आप चाहते हैं वो जगह आप इनपुट कर सकते हैं। इसके बाद पर्सनल डिटेल्स की बारी आती है। यहाँ पर देखिए डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है, जेंडर लिखा हुआ है, इसके अलावा कुछ बेसिक डिटेल्स हैं। फादर्स नेम याद रखिए, बड़े ध्यान से भरिएगा, जो भी आपकी मार्कशीट में जो है फादर्स नेम है उसी को फिल इन करिएगा। मदर्स नेम जो है, इसके अलावा एड्रेस जो है, जो आपका करस्पॉन्डेंस का एड्रेस होना चाहिए वो भरिए। एक नीचे ऑप्शन नजर आएगा same as address of correspondence, permanent address, अगर परमानेंट एड्रेस अलग है तो उसके लिए अलग से फिल इन करिए, अगर सेम है तो इस पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर एक बार सेव एंड नेक्स्ट करने से पहले वैलिडेट your details पर क्लिक करिए। अब देखिए आ गया ना वेरीफाइड सक्सेसफुली। इसके बाद क्या कर सकते हैं, इसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट पे जाइए। जब आप सेव एंड नेक्स्ट पे जाएंगे तो आप देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के लिए यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है। तो ग्रेजुएशन जो भी है आपका, जिस भी है, जैसे आर्ट्स में है, डेट ऑफ पासिंग जो है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर कोई भी इमेजिनरी फिगर यहाँ पर पुट इन कर देता हूँ, ठीक है। 60% से ज़्यादा मार्क्स चाहिए तो ऑब्वियसली बात है नंबर यहाँ पर उसी के अराउंड आएंगे। फर्स्ट क्लास हो गया। पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप हैं तो आप वहाँ पर मार्क कर सकते हैं, जो भी है एक इमेजिनरी नंबर मैं यहाँ पर मार्क कर देता हूँ। उसके अलावा do you have knowledge of computer, yes आपने यहाँ पर का इनपुट करना है। उसके बाद अगर आपके पास कोई भी अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो उस वर्क एक्सपीरियंस को भी आप इनपुट कर सकते हैं, ठीक है। लैंग्वेजेस नोन में जो भी आपकी लैंग्वेज है, जैसे हिंदी है तो आप हिंदी यहाँ पर इनपुट कर सकते हैं एक बार। आप रीड, राइट और स्पीक जो है, इसके अलावा अगर आपको इंग्लिश आती है तो इंग्लिश भी आप जो है इनपुट कर सकते हैं एक बार।
उसके बाद जो है वैलिडेट करके एक बार देख लीजिए। तो देखिए ये भी वेरीफाइड हो गया। अब नेक्स्ट पर आप चले जाइए, सेव एंड नेक्स्ट, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट पे जाने के बाद यहाँ पर आपको पूरी आपकी डिटेल्स जो है वो यहाँ पर दिख जाएंगी। जिस तरीके से आपने जो भी भरा हुआ है एक बार इसको क्रॉस चेक ज़रूर करिएगा, क्या डिटेल्स हैं, कैसे हैं। उसके बाद जो है जब आप नीचे की तरफ जाएंगे तो एक कंप्लीट डिक्लेरेशन आएगा, तो I agree click करिए और इस कंप्लीट डिक्लेरेशन पर जो है आप क्लिक कर दीजिए, ठीक है। तो इसके बाद क्या होगा, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे आपका थंब इम्प्रेशन जो है वो मांगा जाएगा, ठीक है। तो आप अपना जो है थंब इम्प्रेशन जो है यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर एक इमेजिनरी नंबर लगाकर देख देता हूँ। इसके अलावा क्या कहते हैं, हैंड रिटन डिक्लेरेशन मांगा जाएगा आपसे। आप जो अपना हैंड रिटन डिक्लेरेशन का जो फॉर्मेट है वो आपको वहीं पर मिल जाएगा। इसके बाद जो है सिक्योरिटी कोड जो है वो आप डाल सकते हैं, JJ27D जैसे मैंने यहाँ पर डाल दिया। इसके बाद आप फिर सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर जो है जो भी है यहाँ पर जो है थंब इंप्रेशन का फोटोग्राफ आपने डालना है। आप थंब इंप्रेशन का फोटोग्राफ यहाँ पर डालेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और सेव और नेक्स्ट करेंगे तो आपके पास सीधा पेमेंट के ऑप्शन पर आप चले जाएंगे। जब आप पेमेंट के ऑप्शन पर जाएंगे तो वहां पर आपके लिए पेमेंट का जो भी मीन्स है, जिस माध्यम से आप पेमेंट करना चाहते हैं, चाहे वो डेबिट कार्ड से हो चाहे वो यूपीआई से हो, तो आप वो सेलेक्ट एक बार कर लीजिएगा और उसके बाद जो है आपका जो फॉर्म है वो एक बार पूरी तरह से फिलअप हो जाएगा। चलिए, होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा। डिटेल्स को ध्यान में रखिएगा। और दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं अभी हमारा जो है बैंक महापैक जो है 2199 रुपये में मिल रहा है 2499 की जगह। इसके अलावा हमारा जो महाविश्वास पैक है वो भी आपको 2499 में जो है वो अवेलेबल हो जाएगा। इसके अलावा अगर देखेंगे फाउंडेशन बैंक का फाउंडेशन 3, ये मेरा बैच है जो बहुत ही जल्दी स्टार्ट होने जा रहा है, तो इसके लिए भी आप एनरोल कर सकते हैं। साथ में एम 3 है, IBPS PO, SBI PO के लिए कंप्लीट इंटरव्यू बैच है। अगर आपने ये क्वालिफाई किया है और इंटरव्यू का आप वेट कर रहे हैं तो ये आपके लिए मस्ट जो है वो हो जाएगा। साथ में जो है आप इसको फटाफट से एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे मैथ्स का जो है फाउंडेशन बैच भी स्टार्ट हो रहा है 12 जनवरी को जो है इसका बेसिक अनाउंसमेंट जो है होने जा रहा है। इसके अलावा सबसे ज़रूरी मेरा जो है अल्टीमेट इंग्लिश बैच फाउंडेशन का जो है वो स्टार्ट हो रहा है, इसके लिए भी आप एनरोल कर सकते हो। सबसे बेहतरीन बात यह है कि आपको ये सिर्फ जो है 499 रुपीज़ में जो है वो अवेलेबल होने वाला है। तो फटाफट से एनरोल करिए और जो है अपने सपनों को साकार करिए। Thank you very much.